तो delhi university के अंदर अभी भी आपका admission नहीं हुआ है, है ना? तो घबराने की कोई बात नहीं है, because अभी भी delhi university के अंदर सात हजार सीट्स, जी हाँ सेवन थाउजेंड सीट्स अभी भी खाली हैं, क्योंकि सीयूटी में इस बार बहुत देर हुआ है, प्लस DU का मैनेजमेंट इस बार बहुत अच्छा नहीं रहा, जि-, जिसकी वजह से आपका सीयूटी का एग्जाम भी लेट आया, रिजल्ट भी लेट आया, वो सारी की सारी चीजें हुई हैं। ऑल्दो DU ने तीन admission के राउंड और दो स्पॉट राउंड ऑलरेडी कर चुका है वो, और ये डिसाइड किया गया था कि इनके बाद हम admission नहीं लेंगे, मगर अब सोचो ना सात हजार सीट्स खाली हैं। इतनी सारी सीट खाली होने का मतलब है आपके पास अभी भी admission का चांस है। तो घबराइए के बाद पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर कि आप कैसे अभी भी delhi university के अंदर अपना admission करवा सकते हो। वीडियो एंड तक पूरा समझना और सुनना समझना, और चैनल पर नए हो जल्दी से कर लो subscribe, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको गिवन है। चलिए बात करते हैं आखिर सात हजार सीट खाली हैं अभी भी, तो कैसे आखिरी स्पेशल स्पॉट राउंड है ये। जी हाँ, ये आखिरी स्पेशल स्पॉट राउंड होगा जिसके अंदर आप admission ले सकते हैं। अब जिन भी कॉलेजों में सीट्स खाली हैं उन खाली सीट की आपको इंफॉर्मेशन मिलने वाली है अठारह दिसंबर को, और DU मैनेजमेंट ने ये साफ साफ बोल दिया है ये बिल्कुल लास्ट चांस होगा आपके पास, ठीक है। और इस स्पेशल एडमिशन राउंड के लिए, ये जो स्पॉट एडमिशन राउंड हो रहा है स्पेशल आपके लिए, इसके लिए आपको अप्लाई करना है उन्नीस और बीस दिसंबर को। आप अपने delhi university के डैशबोर्ड के थ्रू यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। वो स्टूडेंट जिनका अभी तक किसी भी लिस्ट में किसी भी स्पॉट राउंड में admission नहीं हो पाया, उनके पास एक आखिरी मौका delhi university ने दिया है कि आप इस स्पेशल स्पॉट एडमिशन राउंड में पार्टिसिपेट करके भी admission ले सकते हैं, ठीक है। तो उन्नीस और बीस दिसंबर को आपको अपने डैशबोर्ड के थ्रू अप्लाई करना है। उसके बाद बाईस दिसंबर को सुबह दस बजे सीट एलोकेशन की लिस्ट डिसाइड की जाएगी, जारी की जाएगी, और बाईस दिसंबर सुबह दस बजे से लेकर तेईस दिसंबर शाम को चार बज के उनसठ मिनट तक, यानी कि पांच बजे तक स्टूडेंट्स को वो सीट एक्सेप्ट करनी होगी। उसके बाद आपका admission कंफर्म होगा, ठीक है। अब कितनी सीट्स हैं, कौन-कौन से कोर्सेज में सीट अवेलेबल हैं, उसके बारे में ये डिपेंड करता है, आ, सीट कितनी अवेलेबल होंगी, आपका प्रोग्राम, कॉलेज का ऑर्डर जो आपने भरा होगा, कैटेगरी क्या होगी आपकी, उसके बेसिस पर बेसिकली सीट्स डिसाइड की जाएंगी, सीट्स आपको इन्फॉर्म की जाएंगी। अब एक खास बात और है, अगर आपका admission इस स्पॉट राउंड के अंदर हो जाता है, यानी कि आपको अगर इस राउंड के हिसाब से सीट मिल जाती है, तो आपको वो सीट लेनी कंपलसरी होगी। अगर आपने वो सीट एक्सेप्ट नहीं करी तो फिर आपका यूनिवर्सिटी में admission इस सेशन में नहीं हो पाएगा, ठीक है।
और साफ साफ डीयू मैनेजमेंट ने ये बोल दिया है कि ये आखिरी राउंड होगा, इसके बाद कोई भी एडमिशन पोर्टल दोबारा से ओपन नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी ये चीज़ डिक्लेयर की जा चुकी है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 और 2023 के सेशन के लिए आखिरी डेट है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद एडमिशन्स बिल्कुल क्लोज हो जाएंगे। तो अलग अलग कॉलेजेस में अलग अलग कोर्सेज की कुछ सीट्स खाली हैं। हाँ, डेफिनेटली ऐसे भी कॉलेजेस हैं जिनके अंदर सीट्स ऑलरेडी फुल हो चुकी हैं, ठीक है। तो आखिरी मौका है डीयू में एडमिशन लेने का स्पेशल स्पॉट राउंड के अंदर। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा जिनका अभी तक ये किसी भी कॉलेज में आपका नाम नहीं आया है, किसी भी कोर्स में नहीं आया है, तो एक बार यहाँ पर भी ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। कल जैसे मैं बता चुका हूँ 18 दिसंबर को खाली सीटों के बारे में इंफॉर्मेशन आ जाएगी और आप लोग अपने डैशबोर्ड के थ्रू 19 और 20 तारीख को ज़रूर अप्लाई करके देखें, क्या पता मौका अभी भी आपके पास हो। तो वीडियोस जल्दी से जल्दी शेयर करिए अपने ग्रुप में, अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि जो लोग अभी भी जिनको एडमिशन नहीं मिला है उनके पास कम से कम ये इन्फॉर्मेशन तो पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट करके बताओ यार, क्या आपका एडमिशन हो चुका है, हुआ है तो कौन से कॉलेज में एडमिशन हुआ है आपका, ठीक है। तो वो चीज़ बताएं आप मुझे, और मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेलीग्राम चैनल पर आ जाओ और सब्सक्राइब करे बिना वीडियो मुझे पता है आप नहीं छोड़ने वाले हो, ठीक है। For the next video, take care, bye bye, and Vijay Gupta signing off.